इंडिया टीवी के रिपोर्टर टी रागवन का कहना है कि गौरी लंकेश एक सीक्रेट मिशन पर थी, वो बड़े पैना मायने पर नकसल वादियों का सरेंडर प्लाइन कर रही थी। उन्हें नकसली रिफॉर्म कमिटी का चीफ बनाया गया था। टी रागवन को पता चला कि गौरी लंकेश पिछले हफते करनाटक के चीफ मिनिस्टर सिधार हमयय से मिली थी। करीब दो घंटे तक दोनों ने इस बारे में डीटेल डिसकेशन किया था। गौरी पहले भी बड़े बड़े नकसली कमांडर्स का सरेंडर करवा चुकी हैं और इसी वज़े से वो नकसली की हिट लिस्ट में थी। रागवन ने गौरी लंकेश के भाई इंदर जीट से बात की। इंदर जीट इस बारे में कुछ खास बातें बता रहे थे। इंदर जीट ने का कि होम मिनिस्टर भी कह चुके थे कि गौरी को नकसल बादियों से थेड़ था। नक Says I was getting reform through my sister was closely working with the Chief Minister on this regard and in fact she had brought one person called Sri Manai Nagraj and his friend to mainstream from the Naxalism है तो डीरे प्रोश से वेस्टिर रॉड़ जारे दोनाओ प्रेडिन प्रयाटिफ यह कॉर्च कान्यांने चाहिए सिर्पिट इस प्रॉन्हें फटाइट से भीर्ड हा स recur था पिस अन्याइट जन ने शली इस इस राफ लंड से इस्यांव स्टीम आपर प्सक्राफ इस मेसेज़ें तो गवरी निस रिगार्ड